Welcome direction study point. दोस्तों मैं हूं सौरभ शुक्ला और इस वीडियो में हम Bihar SSC inter level mains exam के लिए दोस्तों हिंदी का प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट हमने क्वेश्चन लिया है जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। दोस्तों आपको पता है कि हिंदी आपको क्वालिफाई करना ज़रूरी है, इसलिए आपको हिंदी पर लगातार मेहनत करना ज़रूरी है, इसलिए हम हिंदी का प्रैक्टिस सेट आपके लिए लगातार ला रहे हैं। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न मिलने वाले, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर आप चैनल पहली बार आए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न हमारा है कि मृत्युंजय, पिनाकी, व्योमकेश तथा त्रिलोचन किस देवता के पर्यायवाची हैं। देखिए आप समझ गए होंगे। देखिए जो मृत्युंजय है भगवान शिव कहा जाता है, पिनाकी, व्योमकेश या फिर त्रिलोचन, क्योंकि तीन अन्य आँख थे भगवान शिव के, तो ये जो सभी हैं ये भगवान शिव के पर्यायवाची हैं। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। देखिए आप कितने प्रश्न सही करते हैं हमें ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपकी तैयारी अच्छी होनी चाहिए। तो ये सभी किसके पर्यायवाची हो जाएंगे? शिव के पर्यायवाची हो जाएंगे। इसके अलावा जो हर है, हर हो गया, महादेव हो गया, शंकर हो गया, भोला हो गया, ये सभी जो है भगवान शिव के ही पर्यायवाची हैं। तो इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी अगर आपने चुना है तो आपका जवाब करेक्ट हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, देखिए सातवां नंबर प्रश्न है, नीति निपुण में समास कौन सा होगा। देखिए हमारा दूसरा प्रश्न है कि नीति निपुण में कौन सा समास होगा, तो आपको समास देखते ही इसका विग्रह करना आना चाहिए। तो देखिए नीति निपुण का मतलब होगा नीति में निपुण। क्या होगा? नीति में निपुण। तो यहाँ पर हमारा कौन सा समास हो जाएगा? तत्पुरुष समास। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान को के लिए अपादान से अलग होने में, देखिए इस प्रकार से आप जब पढ़ते हैं तो देखिए जो हमारा में आता है अधिकरण कारक जो होता है उसमें में पर ऊपर जो है अधिकरण कारक में आता है, तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा? अधिकरण तत्पुरुष। तो आपको देखिए कारक याद होना चाहिए। देखिए कारक जितने भी आएंगे वो हमारा तत्पुरुष समास होगा। तो देखिए नीति में निपुण यानी कि हमारा हो जाएगा अधिकरण तत्पुरुष, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा अगर हम द्वंद्व की बात करें तो देखिए द्वंद्व में क्या होता है, इसमें और का लोप होता है। जैसे कि राजा प्रजा लिखा है, देखिए राजा प्रजा, तो इसका हम अगर विच्छेद विग्रह करेंगे तो क्या होगा? राजा और प्रजा, सुख और दुख, दिन और रात, वो हमारा द्वंद्व समास हो जाएगा। बहुव्रीहि समास में देखिए नहीं प्रथम पद प्रधान होता है, नहीं उत्तर पद प्रधान होता है, इसमें कोई तीसरा अर्थ निकलता है। जैसे कि नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका अर्थात भगवान शिव। उसी प्रकार द्विगु क्या होता है, जिस समास का जो पहला पद संख्यावाचक हो उसे हम द्विगु कहते हैं। जैसे कि त्रिभुवन यानी कि तीन भवनों का समूह। तो इस प्रकार से आपको एक प्रश्न को देख के पूरा समास रिवाइज करते रहना जरूरी है। अगला प्रश्न है, त्र वर्ण किन वर्णों के मेल से बना हुआ है? त्र वर्ण जो है वह किन वर्णों के मेल से बना हुआ है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? देखिए जो त्र है वह त और र के मेल से बनता है। सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, त्र, त और र के मेल से बनता है। देखिए इन्हें हम संयुक्त व्यंजन के नाम से जानते हैं। देखिए हमारे चार संयुक्त व्यंजन होते हैं, आपको नाम याद रखना होगा। चार संयुक्त व्यंजन होते हैं। देखिए कौन कौन से होते हैं? क्ष, त्र, ज्ञ और स्र। देखिए इनमें से जो हमारा छ है वो क और स के मेल से बनता है, क और छ के छ। त्र जो है वो त और र के मेल से बनता है। जो हमारा ज्ञ है वो ज और य के मेल से बनता है और जो हमारा स्र है वह स और र के मेल से बनता है। तो इस प्रकार हमारे चार संयुक्त व्यंजन होते हैं, आपको इन चारों का नाम याद रखना होगा। अगला प्रश्न है, नीचे लिखे शब्दों में स्वर एवं मात्रा की दृष्टि से शुद्ध शब्द क्या होगा, यानी कि वर्तनी की दृष्टि से निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन सा है आपको पहचानना है। तो देखिए निर्लिप्त का सही हमारा वर्तनी क्या होता है, देखिए हम आपको लिख के दिखाते हैं। देखिए निर्लिप्त का शुद्ध रूप होता है ये, तो हमारा सही कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो सी लिखा है यह वर्तनी की दृष्टि से बिल्कुल सही है। तो ऑप्शन नंबर सी अगर आपने चुना है तो आपका जवाब सही हो जाएगा। निर्लिप्त जो है स्वर एवं मात्रा की दृष्टि से ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का करेक्ट हो जाएगा। दसवां प्रश्न है, अनेकार्थी शब्द कुंडली के लिए निम्नलिखित में से एक अर्थ है। अनेकार्थी शब्द कुंडली के लिए इसमें से एक अर्थ कौन सा हो जाएगा, देखिए करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, तो देखिए इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, कुंडली के लिए जो एक अर्थ हो जाएगा हमारा वो होता है इमरती। ऑप्शन नंबर बीस प्रश्न करेक्ट हो जाएगा। अनेकार्थी शब्द कुंडली के लिए जो एक शब्द प्रयुक्त होता है वो हमारा हो जाएगा इमरती। तो अगर आपने बी चुना है तो आपका जवाब करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है, काठ का उल्लू का अर्थ क्या होता है। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो काठ का उल्लू का अर्थ क्या होता है, काठ का उल्लू का मतलब होता है मूर्ख व्यक्ति। क्या होता है, मूर्ख व्यक्ति, यानी कि जो दूसरों के इशारे पर काम करता है उसे हम मूर्ख या फिर काठ का उल्लू कहते हैं। Option number C correct answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन करना है। शुद्ध वाक्य चिन्हित कीजिए, यानी कि चार वाक्य दिए हुए हैं, इसमें से शुद्ध वाक्य कौन सा है? देखिए उसके प्राण निकल गए, बिल्कुल सही लिखा हुआ है। देखिए उसके प्राण निकल गए करेक्ट लिखा है। दूसरा हम देखते हैं, उसके प्राण निकल गया गलत लिखा है। उसके प्राण पखेरु उड़ गया गलत लिखा है। उसका प्राण उसका खत्म हो गया, देखिए बिल्कुल गलत है। तो आपको पढ़ के ही लग रहा होगा कि हमारा ऑप्शन नंबर जो ए है उसके प्राण निकल गए जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो आपका जो ए है इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, चौकी शब्द का तत्सम शब्द क्या है। देखिए मैंने तत्सम तद्भव कई बार आपको बताया है, तो हमें तत्सम बताना है। चौकी का तत्सम क्या होगा, चतुष्पादिका होगा। क्या होगा, चतुष्पादिका को हम चौकी कहते हैं, यानी जिसमें चार पावे लगे होते हैं उसे हम चतुष्पाद चतुष्पादिका तत्सम शब्द है और इसका जो तद्भव हमारा है चौकी है। तो इस प्रश्न का सी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, देखिए निम्न में से निषेधात्मक वाक्य कौन सा है। निषेधात्मक मतलब क्या होता है, नेगेटिव या नकारात्मक आप कह सकते हैं। तो निषेधात्मक वाक्य कौन सा, देखिए पहला हम पढ़ते हैं, सूर्य पूर्व दिशा में निकलता है, इसमें कोई निषेधात्मक वाक्य नहीं है। मैं आज बाजार नहीं जाऊंगा, देखिए बिल्कुल सही है, नहीं जो है ये निषेधात्मक शब्द है। तो नहीं आते ही क्या हो गया, ये मैं आज बाजार नहीं जाऊंगा ये हमारा निषेधात्मक वाक्य हो जाएगा। इसके अलावा कृपया ये खिड़कियां बंद कर दें, वे यहाँ कब आ रहे हैं, इसमें कोई भी निषेधात्मक वाक्य नहीं है, लेकिन मैं आज बाजार नहीं जाऊंगा जो है ये निषेधात्मक वाक्य है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर जो बी है सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, अनेकार्थक शब्द की श्रेणी में न आने वाला शब्द कौन सा है? यानी कि अनेकार्थक शब्द की श्रेणी में न आने वाला शब्द कौन सा है, उसका नाम आपको बताना है। तो देखिए जो रात्रि है यह अनेकार्थक शब्द में नहीं आता है, क्योंकि रात्रि का एकमात्र अर्थ रात्रि ही होता है। इसके पर्यायवाची अनेक हो सकते हैं, लेकिन इसका अनेकार्थी कोई नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भानुदय शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? देखिए भानुदय शब्द का जो संधि विच्छेद होगा होगा भानु प्लस उदय। क्या होगा? Option number A Bhanu plus Uday. बात करें कि इसमें संधि कौन सी है, देखिए भानु प्लस उदय लगाकर भानुदय हो रहा है, तो यहाँ पर बड़ी उ की मात्रा आ रही तो हमारा क्या हो जाएगा, दीर्घ हो जा रहा है स्वर, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारी दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। क्या हो जाएगा, भानुदय में दीर्घ स्वर संधि प्रयोग हुआ है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से एक शब्द का नदी का पर्यायवाची नहीं, यानी कि निम्नलिखित में से एक शब्द नदी का पर्यायवाची नहीं है, वही आपको पहचानना है। तो देखिए निम्नगा नदी का पर्यायवाची है, कूलंकसा जो है ये भी नदी का पर्यायवाची है, और कूलवती भी जो नदी का पर्यायवाची है। लेकिन जो त्रिपथगा है यह नदी का पर्यायवाची नहीं है, बल्कि त्रिपथगा जो है यह गंगा का पर्यायवाची, किसका पर्यायवाची है? त्रिपथगा जो है गंगा का पर्यायवाची है, करेक्ट हो जाएगा। देखिए गंगा के अगर, अगर हम अन्य पर्यायवाची देखें तो देखिए इसे भागीरथी, सुर नदी और देव नदी के नाम से भी जाना जाता है, और गंगा को त्रिपथगा के नाम से भी जाना जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है यह नदी का पर्यायवाची नहीं बल्कि गंगा का पर्यायवाची है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अनाम दास का पोथा उपन्यास के रचयिता कौन है? अनाम दास का पोथा जो उपन्यास है इसके लेखक कौन है? सही उत्तर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। देखिए जो अनाम दास का पोथा नामक उपन्यास है इसको हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने लिखा है। तो अगर आपने इसका ऑप्शन नंबर सी चुना है तो आपका जवाब इस प्रश्न का करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर, अव्यय की परिभाषा किस विकल्प में सही है? तो देखिए अव्यय मैंने कई बार आपको बताया भी है, अव्यय वही होता है जिसमें कोई भी व्यय ना हो। देखिए अव्यय ऐसा शब्द जिसमें लिंग, वचन या फिर किसी भी प्रकार का उसमें परिवर्तन नहीं हो पाता है, यानी कि व्यय नहीं होता, उसे हम अव्यय कहते हैं। तो देखिए सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, जिस शब्द का रूप हमेशा एक सा रहे, यानी कि उसमें कोई भी लिंग, वचन और कारक के अनुसार कोई भी परिवर्तन नहीं आते हैं, उन्हें हम अव्यय कहते हैं। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। जैसे कि आज, कल, दिन, रात, ऊपर, नीचे, ये सभी जो हमारा शब्द है ये हमारा अव्यय के अंतर्गत आता है। तो ऑप्शन नंबर सी अगर आपने चुना है तो आपका जवाब सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दाहिना का तत्सम रूप क्या है? देखिए हमारा जो बायां होता है, बायां का तत्सम क्या होता है? देखिए बायां का तत्सम होता है वाम। क्या होता है? बायां का तत्सम वाम होता है और दायां का तत्सम दक्षिण होता है। क्या होता है? दक्षिण। आपने वामपंथी दक्षिणपंथी के नाम से सुना होगा, लेफ्ट और राइट। तो देखिए तो जो हमारा दाहिना है उसे हम दक्षिण कहते हैं और बायां को वाम कहते हैं। आपको ये याद रखना होगा। ऑप्शन नंबर बी का जो है सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एहसान न मानने वाला वाक्यांश हेतु एक शब्द है। तो देखिए जो व्यक्ति एहसान नहीं मानता है उसे हम कृतघ्न कहते हैं। सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, जो एहसान नहीं मानता उसे कृतज्ञ कहते हैं और जो एहसान मानता है उसे कृतज्ञ कहते हैं। तो दोनों याद रखना होगा, एहसान न मानने वाला कृतघ्न कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से एक शब्द पुल्लिंग है उसे बताइए। देखिए चार शब्द दिए हुए हैं, इनमें से पुल्लिंग कौन सा है ये आपको पहचानना है। तो देखिए बुढ़ापा जो है यह एक पुल्लिंग है, पहचानेंगे कैसे? देखिए कोई बोलता है ना कि बुढ़ापा आ गया, आप इसे समझ सकते हैं बुढ़ापा आ गया यह एक पुल्लिंग है। अगर स्त्रीलिंग होता तो हम क्या बोलते हैं? बुढ़ापा आ गई। आपको पहचानने का एकदम आसान तरीका है कि आप पहचानेंगे कैसे। देखिए बुढ़ापा आ गया पढ़ते ही समझ में आ रहा है कि यह एक पुल्लिंग है। लेकिन जो हमारा जड़ता है, घटना है और दया, देखिए कहते हैं ना घटना घटी, तो घटी मतलब क्या है? यह एक स्त्रीलिंग है। दया दिखाई जाती है, दया क्या है? यह स्त्रीलिंग है। इसमें से हमारा सिर्फ बुढ़ापा जो है यह पुल्लिंग है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया वाक्य है, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य में सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, बालिका निबंध लिखती है। ऑप्शन नंबर बी अगर आपने चुना है बालिका निबंध लिखती है सकर्मक क्रिया, तो आपका जवाब करेक्ट है। अगला प्रश्न है, पढ़वैया में प्रत्यय है। देखिए प्रत्यय वे शब्द होते हैं जो शब्द के पीछे जोड़ के उसका अर्थ बदलते हैं। तो पढ़वैया में जो हमारा है वैया प्रत्यय लगा हुआ है। देखिए जैसे कि लिख वैया, पढ़ वैया, उस प्रकार से हमारा क्या हो जाएगा? पढ़वैया। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हस्ताक्षेप का शुद्ध रूप क्या है? देखिए हस्ताक्षेप तो गलत शब्द लिखा हुआ है, शुद्ध क्या होता है? हस्तक्षेप। क्या होता है? हस्तक्षेप। सही कौन सा शब्द लिखा हुआ है? ऑप्शन नंबर ए हस्तक्षेप का बिल्कुल शुद्ध रूप है। देखिए हस्तक्षेप तो बिल्कुल गलत है, हस्तोक्षप बिल्कुल गलत है और हस्तक्षेप बिल्कुल गलत है। आपको समझ में आ गया होगा। हस्तक्षेप जो है ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, आपको ये पहचानना है। सही उत्तर हो जाएगा संस्कृत में हिंदी के तरह दो लिंग होते हैं, ये जो है सत्य नहीं है, करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो है यह सत्य नहीं है। अगला प्रश्न, समय की दृष्टि से अनुकूल वाक्यांश हेतु एक शब्द क्या होगा? समय के दृष्टि से अनुकूल वाक्यांश हेतु एक शब्द क्या होगा? सही होगा समयानुकूल। समय के दृष्टि से अनुकूल को हम बोलते हैं समयानुकूल। क्या होगा? समय, समयानुकूल। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। समयानुकूल मतलब समय की दृष्टि से अनुकूल। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अनुगामी शब्द का सही अर्थ क्या है? देखिए, अनु मतलब होता है पीछे और गामी मतलब होता है चलने वाला। आपको हमेशा याद रहेगा, अनु मतलब पीछे, गामी मतलब चलने वाला, यानी कि जो पीछे चलता है उसे हम अनुगामी कहते हैं। यानी कि सही क्या हो जाएगा, किसी के पीछे चलने वाला जो होता है उसे हम क्या कहते हैं, अनुगामी। अग्रगामी मतलब आगे चलने वाला, अनुगामी मतलब पीछे चलने वाला। उसी प्रकार अनुज, अनुज हम किसे बोलते हैं, जो जिस, जिसने छोटे भाई को हम अनुज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अनुज। ये भी याद रखना होगा। उन, हमारा अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा में कितने प्रकार के उपसर्ग हैं? तो देखिए, उपसर्ग शब्द के प्रारंभ में लगते हैं और हिंदी भाषा में देखिए कुल चार प्रकार के हमारे उपसर्ग माने जाते हैं। कौन कौन से? संस्कृत के उपसर्ग, हिंदी के उपसर्ग, अरबी फारसी के उपसर्ग और अंग्रेजी के उपसर्ग। इस प्रकार से हमारे चार उपसर्ग होते हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निर्गुण का संधि विच्छेद क्या होगा? तो हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा? निर्गुण का संधि विच्छेद होगा निह प्लस गुण, निहगुण, और ये हमारा हो जाएगा विसर्ग संधि। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत भारती के रचनाकार कौन है? भारत भारती की बहुत ही प्रसिद्ध रचना है और ये मैथिली शरण गुप्त की बहुत ही प्रसिद्ध रचना है Bharat Bharati. Option number C इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक समुद्र का पर्यायवाची शब्द नहीं है, उसी को आपको पहचानना है। देखिए, मैंने कई बार आपको याद दिलाया है, जहाँ पर धी लगा है वो मतलब होता है धारण करना, और धी का मतलब हमारा हो जाएगा, जहाँ पे जल के साथ धी लगा है तो हमारा हो जाएगा समुद्र। जैसे कि जलधि, जल को धारण करने वाला समुद्र होता है, वारिधि भी समुद्र होता है, जल निधि भी समुद्र होता है, किंतु जो जलाधिप है, ऑप्शन नंबर डी जलाधिप जो है, यह समुद्र का पर्यायवाची नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी जलाधिप क्या है, यह समुद्र का पर्यायवाची नहीं है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हस्त का तद्भव क्या होगा? देखिए, हस्त एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव होता है हस्त मतलब हाथ। क्या होता है? हस्त मतलब हाथ होता है। सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, हस्त मतलब हाथ होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो देखिए, तुम्हारे माता पिता क्या काम करते हैं, सही लिखा हुआ है। उसने अपनी बात धीरे से बताई, ये भी सही लिखा है। गर्मियों की एक बात सुनाता हूँ, ये भी सही है। लेकिन ऑप्शन नंबर डी, तुम तुम्हारे घर चले जाओ, तो देखिए ये गलत हो जाएगा। तुम अपने घर चले जाओ सही होता, ये गलत लिखा हुआ है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। पैंतीस नंबर प्रश्न है अगला, वीर पुत्र को जन्म देने वाली स्त्री के लिए एक शब्द क्या प्रयुक्त होता है? वीर पुत्र को जन्म देने वाले स्त्री के लिए क्या शब्द प्रयुक्त होता है? सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वीर प्रसु, यानी कि वीर पुत्र को जन्म देने वाले स्त्री के लिए वीर प्रसु शब्द का प्रयोग होता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का करेक्ट हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, कुछ लड़के जा चुके हैं, इस वाक्य में शब्द कुछ के विशेषण का बताइए, यानी कि जो कुछ लिखा है यह किस, कौन सा विशेषण है। तो देखिए कुछ, थोड़ा, बहुत, अधिक, ये सभी हमारे होते हैं अनिश्चित संख्यावाचक। क्या होते हैं? अनिश्चित संख्यावाचक, यानी कि संख्यावाचक तो, तो होते हैं लेकिन ये अनिश्चित होते हैं, जैसे कुछ, थोड़ा, बहुत, कम, ज़्यादा, ये सभी अनिश्चित संख्यावाचक होते हैं। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सुई का तत्सम रूप क्या है? सुई का तत्सम रूप क्या है? सही उत्तर हो जाएगा सूची। सूची जो है सुई का तत्सम रूप है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, वह घर पहुंच गया, इस वाक्य में पहुंच गया निम्नांकित में से किस क्रिया का उदाहरण है? तो देखिए वह पहुंच गया को हम बोलेंगे पूर्वकालिक क्रिया। सही क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, वह घर पहुंच गया, इसका मतलब यह क्या है? यह पूर्वकालिक क्रिया है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। और आज का हमारा देखिए अंतिम प्रश्न क्या है, पर्यायवाची की दृष्टि से एक वर्ग शुद्ध है, उसी वर्ग को आपको पहचानना है कि कौन सा वर्ग पर्यायवाची की दृष्टि से शुद्ध है। तो देखिए सही हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। देखिए यमुना, कालिंदी, भानुतनया और जाह्नवी, ये सभी यमुना के ही पर्यायवाची हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो है पर्यायवाची की दृष्टि से शुद्ध वर्ग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों इस वीडियो को PDF फाइल भी आपको डिस्क्रिप्शन telegram link से मिल जाएगी। इसके अलावा टेलीग्राम पर आप direction STUDY POINT सर्च करके जुड़ जाइए, वहाँ से आपको PDF मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मैं ज़रूर बताइएगा। दोस्तों अगर इस वीडियो से आपको थोड़ा सा भी फायदा हुआ हो और वीडियो आपको पसंद आया हो तो आपके जितने भी स्टडी रिलेटेड फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप दोस्तों उनको वीडियो को जरूर शेयर किया करिए। दोस्तों हम आपके लिए काफ़ी मेहनत से वीडियो बनाते हैं, इसलिए वीडियो को आप अधिक से अधिक शेयर जरूर किया करिए। और आपको कैसा लगता है वीडियो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।